बिहार विधानमंडल मानसून सत्र समाप्त हो गया है और सीएम nitish kumar जो है अपने आवास यानी एक अन्य मार्ग पर बड़ी बैठक कर रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर है। देखिए, मंत्री अशोक चौधरी विजय चौधरी के साथ श्रवण कुमार को बुला लिए हैं और बड़ी बैठक कर रहे हैं। झारखंड के भी कई बड़े नेता पहुंचे हुए हैं, क्योंकि झारखंड में विधानसभा का चुनाव होना है, तो ऐसे में सीएम nitish kumar एक बड़ी बैठक कर रहे हैं। यह बैठक ग्यारह बजे से ही चल रही है। अपने मंत्रियों के साथ बैठक कर रहे हैं और एक बड़ा फैसला जो है वो होना है, क्योंकि मानसून सत्र समाप्त हो गया। उस सत्र में विशेष राज्य के दर्जे को लेकर के खूब हो हंगामा हुआ। एक तरफ विपक्ष जो है लगातार विशेष राज्य के दर्जे को लेकर के मुद्दा बनाई थी पूरे सदन में, वहीं आपराधिक घटनाएं को लेकर के मुद्दे बनाई थी। लेकिन देखिए, जैसे ही मानसून सत्र समाप्त होता है, अपने मंत्रियों के साथ सीएम nitish kumar जो है बड़ी बैठक बुला लेते हैं और झारखंड के भी कई बड़े नेता आए हुए हैं कि आखिर वहाँ जो विधानसभा चुनाव होना है उसको लेकर के क्या कुछ रणनीति बनानी है, आखिर वहाँ जो है चुनाव किसी गठबंधन के साथ लड़ना है या अकेले लड़ना है। इससे पहले भी आपने देखा मध्य प्रदेश में जब चुनाव होना था तो सीएम nitish kumar अकेले ही चुनाव लड़ लिए थे, लेकिन अब यहाँ यानी झारखंड में जो चुनाव होगा उसमें क्या BJP के साथ चुनाव लड़ेंगे या फिर अकेले ही चुनाव लड़ेंगे। अगर अकेले लड़ते हैं तो BJP को जो है फिर से भारी नुकसान झेलना पड़ सकता है। अभी वर्तमान में हेमंत सोरेन की सरकार है वहाँ पे, लेकिन जो चुनाव होना है विधानसभा का उसको लेकर के कहीं ना कहीं सीएम nitish kumar एक बड़ा फैसला ले सकते हैं। और वहीं बिहार में भी विधानसभा का चुनाव पच्चीस में होना है, उसको लेकर के भी चर्चाएं हो रही होगी कि आखिर उसको क्या करना है। क्या जो है विशेष राज्य के दर्जे पे जो चर्चाएं थी, सीएम nitish kumar भी लगातार कह रहे थे कि विशेष राज्य की दर्जे जो है हमारी मांग रही है। और जब से सरकार में बिहार में सरकार बनाए है, एनडीए की सरकार बनी है, उस वक्त से लगातार कह रहे विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता तो बिहार जो है और विकसित राज्य हो जाता, बेहतर विकास होता। लेकिन विशेष राज्य के दर्जा न मिल करके विशेष पैकेज मिला है, उसको लेकर के भी सीएम nitish kumar ने संतुष्टि जो है वो व्यक्त की थी। लेकिन अब देखिए, एक अन्य मार्ग में विधानमंडल का जैसे ही मानसून सत्र समाप्त होता है तो मंत्रियों के साथ जो है वो बैठक शुरू कर दिए हैं और चर्चाएं हो रही है कि आखिर सीएम nitish kumar क्या फैसला लेंगे, क्योंकि इस तरीक़े से बैठक कर रहे हैं उसको लेकर के कई तरह की चर्चाएं हैं। झारखंड हो या बिहार हो, उन तमाम चीज़ को लेकर के चर्चाएं हो रही है कि आखिर सीएम nitish kumar क्या करने जा रहे हैं, क्या फैसला लेंगे, क्या बिहार की राजनीति के साथ साथ जो है झारखंड की राजनीति में एक बार फिर से हलचल सी मचाने वाले। देखने वाली बात होती है कि तमाम नेता जब बाहर निकलते हैं उनसे भी बातचीत की जाएगी कि आखिर यह बैठक जो है किस चीज़ को लेकर के थी, आखिर क्या बड़ा फैसला लिया गया है। तब तक के लिए बने रहिएगा Live Bihar के साथ, ताकि हर अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहें कि सीएम nitish kumar ने आखिर क्या फैसला लिया है इस बैठक में। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।